नमस्कार दोस्तों, ज्योग्राफी विद अनिल में स्वागत है। आइए देखते हैं पॉलिटी के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो है एग्जाम में आ सकते हैं, उनका प्रैक्टिस क्वेश्चन है। आइए, संसद में लोकपाल विधेयक निम्न में से कौन से वर्ष में प्रस्तुत नहीं किया गया था? तो इसका सही आंसर है 1978 में नहीं पेश किया गया था, बाकी सब में पेश किया गया था, प्रस्तुत किया गया था उन्नीस सौ अड़सठ में, उन्नीस सौ इकहत्तर में, उन्नीस सौ पचासी में भी यह प्रस्तुत किया गया था संसद में लोकपाल विधेयक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कथन और कारण के क्वेश्चन है। भारत में उच्चतम न्यायालय तथा उच्च न्यायालयों का अधिकार क्षेत्र समान है। ये कह रहा है कि भारत में उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालयों का अधिकार क्षेत्र एक समान है है नहीं, एक समान नहीं होता है। उच्च न्यायालय का अधिकार क्षेत्र और उच्चतम न्यायालय का अधिकार क्षेत्र अलग-अलग है, समान नहीं है। क्योंकि अब यहाँ पे क्योंकि कथन कारण वाले में क्योंकि लगाना पड़ता है, यहाँ पे देखें, क्योंकि उच्चतम न्यायालय तथा उच्च न्यायालय दोनों ही बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, निषेध, उत्प्रेषण, लेख और अधिकार परीक्षा रिट जारी कर सकते हैं। तो देखा जाए तो इसका आ, पहला तो कथन गलत है लेकिन दूसरा सही है, इसलिए इसका डी आंसर हो जाएगा। ए गलत है, आर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब अगला कथन है, जनतंत्र में प्रशासन का परम उत्तरदायित्व जनता के प्रति होता है। बिल्कुल सही है, क्योंकि जनतांत्रिक सरकार लोकगत प्रभुसत्ता पर आधारित होती है। बिल्कुल सही, कथन और कारण दोनों ही सही है, इसका आंसर ए हो जाएगा। ए और आर दोनों सही है, आर जो है ए की सही व्याख्या है, तो इसका ये सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न है मिलान है, आपको मिलाना है अगले प्रश्न में अल्पकालीन बहस, ध्यानाकर्षण बहस, शून्यकाल और लोक उपक्रम समिति ये कब आई थी? तो देखा जाए तो अल्पकालीन बहस आया था उन्नीस सौ तिरपन में, अल्पकालीन बहस उन्नीस सौ तिरपन में। ध्यानाकर्षण प्रस्ताव आया था उन्नीस सौ चौवन में। शून्यकाल कब आया था? उन्नीस सौ बासठ में आया था। और लोक उपक्रम समिति आई थी उन्नीस सौ चौंसठ में। ये सही है कि अल्पकालीन बहस कब आया? अल्पकालीन बहस उन्नीस सौ तिरपन में। ध्यानाकर्षण प्रस्ताव कब आया था? उन्नीस सौ चौवन में। शून्यकाल का आया उन्नीस सौ बासठ में। लोक उपक्रम समिति आई थी उन्नीस सौ चौंसठ में। नेक्स्ट क्वेश्चन, सॉरी इसका सही आंसर आएगा अगर मिलान पे देखा जाए तो इनको मिलाने से क्या बनता है?
इसका सही आंसर होगा तीन चार दो एक, यानी बी आंसर इसका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी मिलाने वाला है। देखा जाए तो परमादेश का मतलब होता है हम आदेश देते हैं, हमारा आदेश, बी सही है। बंदी प्रत्यक्षीकरण यानी सशरीर प्रस्तुत करना, डी हो जाएगा। तो इसका पहला ऑप्शन हो जाएगा परमादेश का मतलब हम आदेश देते हैं, हमारा आदेश है। बंदी प्रत्यक्षीकरण सशरीर प्रस्तुत करना। अधिकार परीक्षा का मतलब किस आज्ञा से, अधिकार परीक्षा का मतलब होता है किस आज्ञा या अधिकार से आप कार्य कर रहे हैं। उत्प्रेषण का मतलब होता है प्रमाणित करने से संबंधित है। तो इसका सही आंसर पहला का आपका दो, बी का हो जाएगा आपका चार, सी का आपका हो जाएगा एक, पहला ऑप्शन, और उत्प्रेषण का हो जाएगा तीन। तो दो चार दो चार एक तीन, तो इसका डी आंसर हो जाएगा। परमादेश का मतलब होता है हमारा आदेश, बंदी प्रत्यक्षीकरण सशरीर प्रस्तुत करना, अधिकार परीक्षा का मतलब किस आज्ञा अधिकार से, उत्प्रेषण का मतलब प्रमाणित करने से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब आपको मिलाना है, इसमें मिलान करना है कि सर्वोच्च न्यायालय का रिट अधिकार क्षेत्र कौन सा है। सर्वोच्च न्यायालय का अधिकार क्षेत्र जो होता है अनुच्छेद बत्तीस से होता है, यानी कि चार नंबर से। सरकार के विरुद्ध दावा यानी सरकार के विरुद्ध दावा या कार्रवाई अनुच्छेद तीन सौ के अंतर्गत है, यानी तीन अनुच्छेद ये तीन नंबर के। उच्च न्यायालय का अधिकार क्षेत्र, रिट अधिकार क्षेत्र होता है अनुच्छेद दो सौ छब्बीस के तहत आता है, यानी सी का हो जाएगा दो। डी का हो जाएगा आपका न्यायिक समीक्षा के स्रोत के संबंध में, तो हो जाएगा अनुच्छेद तेरह यानी कि एक। तो सर्वोच्च न्यायालय का रिट अधिकार क्षेत्र होता है अनुच्छेद बत्तीस के अंतर्गत। सरकार के विरुद्ध दावा या कार्रवाई से संबंधित अनुच्छेद तीन सौ है। उच्च न्यायालय का रिट अधिकार क्षेत्र अनुच्छेद दो सौ छब्बीस है। वहीं न्यायिक समीक्षा के स्रोत की बात करें तो अनुच्छेद तेरह आता है, न्यायिक समीक्षा से संबंधित है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट अनुच्छेद है, अक्सर एग्जाम में आते रहते हैं, इनको ध्यान से पढ़िए और समझिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका सही मिलान देख लिया जाए, इसका सही मिलान देखें तो चार, चार, तीन और दो और एक, यानी कि तिरालीस इक्कीस, तिरालीस इक्कीस देखें तो तिरालीस इक्कीस सी नंबर, इसका सही आंसर है सी, तिरालीस इक्कीस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भर्ती प्रक्रिया में संघ लोक सेवा आयोग का अंतिम कार्य कौन सा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है। पढ़ने के बाद भी लोगों को समझ में नहीं आता कि उसका अंतिम कार्य कौन सा है। चयन के संदर्भ में, नियुक्ति के संदर्भ में, प्रमाणीकरण के संदर्भ में, स्थानापन, स्थापन के संदर्भ में। तो देखा जाए तो संघ लोक, संघ लोक सेवा आयोग का अंतिम कार्य जो है प्रमाणीकरण के संदर्भ में है, उसको प्रमाणित करने के संदर्भ में है। नेक्स्ट, अखिल भारतीय सेवा के सदस्यों की सेवा शर्तों का निर्धारण कौन करता है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अखिल भारतीय सेवा के सदस्यों का की सेवा शर्तों का निर्धारण कौन करता है? भारत के राष्ट्रपति, भारतीय संविधान, भारत की संसद, संघ लोक सेवा आयोग। तो इसका सही आंसर है भारतीय संसद करती है। अखिल भारतीय सेवा के सदस्यों के सेवा शर्तों का निर्धारण, सेवा शर्तों का निर्धारण कर भारतीय संसद करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संवैधानिक सुरक्षा की कौन सी धारा लोक सेवकों को सुनिश्चित करती है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि संवैधानिक सुरक्षा की कौन सी धारा लोक सेवकों को सुनिश्चित करती है। अनुच्छेद, इसमें चार ऑप्शन है, 310, 315, 312, 311। तो इसका सही आंसर है 311। 311 जो है ऐसा करती है। संविधान के, संविधान के भाग 14 में जो है, भाग 14 में लोक सेवाओं से संबंधित है। अनुच्छेद 308 से लेकर के 323 तक जो है सेवाओं से भारत संघ और राज्य के अधीन सेवाओं से संबंधित है। अनुच्छेद 11 कहता है, अनुच्छेद 11 में जो लोक सेवकों की नियुक्तियों के पदच्युत से संबंधित मामले हैं, यानी इनकी सुरक्षा संबंधित अनुच्छेद 311 है। नेक्स्ट क्वेश्चन कथन कारण के हैं, देखना है। पहला कथन है, भारत ने लोक सेवकों की राजनीतिक गतिविधियों पर कड़े नियंत्रण लगाए हैं। बिल्कुल सही है, सही है कि भारत ने लोक सेवकों की राजनीतिक गतिविधियों पर कड़े नियंत्रण लगाए हैं, बिल्कुल सही है। क्योंकि भारत में लोक सेवकों को मतदान का अधिकार है, बिल्कुल सही है।
दोनों ही कथन क्या करते हैं? सही हैं, लेकिन जो कथन जो है, कारण जो है कथन का स्पष्ट व्याख्या नहीं करता है, इसलिए इसका आंसर बी हो जाएगा। ए दोनों तो सही है, कड़े नियंत्रण लगाए गए हैं, उनके मतदान देने का अधिकार भी है लोक सेवकों को। ए आर सही है, ए और आर दोनों सही है, पर आर ए की व्याख्या नहीं करता है, इसलिए इसका बी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला कथन है, अखिल भारतीय सेवा का सदस्य, अखिल भारतीय सेवा का सदस्य राज्य सरकार के आदेश के विरुद्ध भारत के राष्ट्रपति से अपील कर सकता है। बिल्कुल कर सकता है, बिल्कुल सही है। अखिल भारतीय सेवा के सदस्यों सदस्य जो है राज्य सरकार के आदेश के विरुद्ध भारत के राष्ट्रपति से अपील कर सकता है, बिल्कुल सही है, क्योंकि संविधान के अनुच्छेद 311 में कहा गया है कि लोक सेवकों को किसी भी प्राधिकारी द्वारा हटाया या निकाला नहीं जा सकता है जो उसे नियुक्त करने वाले प्राधिकारी से के अधीनस्थ हों। राज्य सरकार तो बिल्कुल नहीं, क्योंकि संघ लोक सेवा आयोग करती है, तो इसको आ, उसके विरुद्ध जो है अखिल भारतीय सेवा के सदस्य जो है राज्य सरकार के विरुद्ध राष्ट्रपति से अपील कर सकते हैं। तो इसका कथन और कारण दोनों ही सही है। इसका सही आंसर हो जाएगा ए। ए जो है, ए और आर दोनों सही हैं और आर जो है ए की व्याख्या करता है। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दोस्तों को शेयर करें। धन्यवाद।